तो बच्चों जब हम पूरा प्रोसेस कर रहे थे, सबसे पहले हम पढ़ रहे थे एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट कि भाई कितने लोग हमको चाहिए, फिर रिक्रूटमेंट था, फिर Selection था। तो रिक्रूटमेंट में इतना पढ़ने के बाद बस एक ही चीज समझ में आई, that it is decision of the source कि इंटरनल होगा या एक्सटर्नल। तो इंटरनल में we have what is called as promotion and transfer. नीचे से ऊपर जाएँगे तो प्रमोशन और बराबर पोस्ट पे आएँगे तो it is called as transfer as such. खोपड़े में बात गई, प्रमोशन और ट्रांसफर सबको समझ में आ गया। अब इसके बाद इंटरनल एक्सटर्नल तो डिसाइड कर लिया, अब काम है कि हमको न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देना है, लोगों के एप्लीकेशन फॉर्म भरवाने हैं, एंट्री ना पास कर दीजिएगा bank to equity share application, okay, ये दूसरा एप्लीकेशन फॉर्म होता है। फिर पता लगा बिजनेस स्टडीज का पेपर है, Selection बारे में एंट्री लिख के चला, असल में बहुत आता है। तो एप्लीकेशन फॉर्म भरवाएँगे आप, उसके बाद Screening करेंगे कौन से लोग काबिल हैं इंटरव्यू के लिए और कौन से नहीं है। जो काबिल है उनको काबिल मूवी दिखा देंगे, ऋतिक रोशन वाली, नो। तो जो काबिल हैं उनको हम इंटरव्यू के लिए कॉल करेंगे, बाकी छटैया में चले जाएँगे। और उसके बाद Selection के बाद ये जो प्रोसेस चल रहा है, काबिल लोगों को बुलाया, इंटरव्यू के बीच में भी एक स्टेज होगी। क्या स्टेज होगी? रिटन टेस्ट की। कौन सी? कुछ जगहों पे रिटन टेस्ट होता है। अब भाई डायरेक्टर की पोस्ट के लिए क्या आप रिटन टेस्ट देंगे कि मैथमेटिकल एबिलिटी कितनी है? यहाँ पे इंटरव्यूज ही चलते हैं। तो मैक्सिमम जो हमारा top level management fill up किया जाता है वैकेंसी, वो इंटरव्यू बेसिस पे होता है। मिडिल लेवल पे थोड़ा सा इंटरव्यू के ऊपर फोकस ज्यादा है और रिटन टेस्ट पे कम। और जो ऑपरेशनल लेवल होता है वहाँ पे रिटन टेस्ट या टेक्निकल ट्रेनिंग ये सब ज्यादा देखी जाती है। तो समझ में आ गया Selection क्या है? तो न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट से लेकर फाइनल कॉल लेटर तक पकड़ाना is a part of Selection. चलिए, तो choosing from among the applications the most suitable candidate, जो काबिल होगा, काबिल मूवी नहीं दिखाएँगे, ताकि हम अपनी वैकेंसीज को फिलअप कर पाए और कंपेयर करेंगे कि किस तरह का कैंडिडेट हमको चाहिए और किस तरह का कैंडिडेट हमको अप्लाई कर रहा है। अगर किसी स्कूल में टेंथ क्लास में साइंस पढ़ाना है तो भाई टीचर कम से कम एमएससी ग्रेजुएट हो। अब साइंस में हमें फोकस करना है कि हमें फिजिक्स वाला टीचर चाहिए क्योंकि हमें फिजिक्स पढ़वानी है उससे, तो एमएससी मैथ्स वाला चल जाएगा बट एमएससी केमिस्ट्री या बायोलॉजी नहीं चल पाएगा। क्यों नहीं चल पाएगा सर? क्योंकि उन्होंने बायो और केमिस्ट्री पढ़ी है। सर टेंथ की साइंस होती कितनी है, कितनी भी हो चिल्ड्रन, जब तक एक्सपोजर नहीं होगा काम नहीं बनेगा। फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर और नॉट क्लियर। अब मान लीजिए किसी स्कूल में लेटेस्ट से हिंदी पढ़वाना है इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों को, तो एमएससी संस्कृत वोंट वर्क। उसको संस्कृत से हिंदी, हिंदी से ट्रांसलेशन तो आता होगा, बट हमें एमएससी, सॉरी एमएससी क्या गया मैं, MA Hindi will work, MA Sanskrit won't work. अब कोई पीएचडी अप्लाई कर देता है तो उसको तो स्कूल वाले रखेंगे नहीं। क्यों रखेंगे? Because PhD is highly educated. बेचारा दो तीन साल में बर्न आउट हो जाएगा कि भाई मैं इतना ज्यादा पढ़ा लिखा और मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाने लायक हूँ और मेरे को स्कूल में नौकरी करनी पड़ रही है, तो मजबूरी में कुछ साल तो काम ठीक करेगा, बाद में नहीं करेगा। तो हमें देखना पड़ेगा कि किस लेवल का एम्प्लॉय हमको चाहिए, वो हमारी रिक्वायरमेंट से मैच कर रहा है या नहीं कर रहा। तो झटपट डेफिनेशन लिख डालिए बच्चों।
तो Selection का मतलब क्या होता है? अब इसमें मैं एक रेफरेंस देना चाहूँगा थ्री इडियट्स मूवी का। जब स्टार्टिंग का सीन था जहाँ पे वो जो बोमान ईरानी प्रोफेसर बने थे, ढेर सारी एप्लीकेशंस को फेंक देते हैं। तो जो वहाँ कैंडिडेट्स आते हैं वो सेलेक्टेड होते हैं और जो एप्लीकेशंस आती हैं वो सेलेक्ट होने के लिए आती हैं। अब वो टोटल फर्जी टाइप का सीन था बच्चों, क्योंकि आईआईटीज में या एनआईटीज में या किसी भी कॉलेज में इंजीनियरिंग की जो काउंसलिंग होती है वो ऑनलाइन होती है। कहीं पे भी इस तरह के एप्लीकेशन फॉर्म नज़र नहीं आते, ये दस साल पंद्रह साल पहले के जमाना था। गॉट it clear चलिए। तो लेट्स मूव फर्दर तो Selection का Process बच्चों आपके सामने है, इसी को आपको समझना है। एक एक करके मैं सारे पॉइंट्स पे फोकस करने जा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला काम क्या होगा? प्रीलिमिनरी Screening आप एप्लीकेशन फॉर्म देखकर ये काम कर लेंगे। आपको 10 लोगों को रिक्रूट करना है and children 4000 application forms were received. बाप रे बाप सर 0.25 परसेंट के आसपास का Selection. 4000 में आपको नज़र आ रहा है 3200 एप्लीकेशन फॉर्म्स तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही नहीं मीटअप करते। आपने ग्रेजुएट्स मांगे थे, कुछ अपियरिंग ग्रेजुएट्स हैं मतलब थर्ड ईयर का एग्ज़ाम भी होना बाकी है, और कुछ अंडर ग्रेजुएट्स हैं। ऐसे बत्तीस सौ लोग आपने एप्लीकेशन फॉर्म से ही छाट के हटा दिए। How many are left children? 800 people. इन 800 लोगों का क्या होगा चिल्ड्रन? इन 800 लोगों का क्या होगा? Selection टेस्ट होगा। Selection टेस्ट का पासिंग क्राइटेरिया रखा गया मिनिमम 75 परसेंट, मिनिमम 75 परसेंट। खोपड़े में बात गई। और उसको क्वालिफाई करने वाले 90 लोग थे। कितने लोग थे? 90। अब भाई वैकेंसी तो हमारे पास सिर्फ़ 10 है और क्वालिफाई कितनों ने कर लिया? मैंने बोला क्वालिफाई कर लिया मतलब 90 लोग ऐसे थे जिनका 75 परसेंट या उससे ऊपर स्कोर आया। अब सर 10 लोगों को जॉब देना है तो हम कितनों को बुलाएँगे? सरकारी रूल है बच्चों थ्री टाइम्स का। कितना? Three times of the vacancy we happen to call. How many times? Three times. जितनी वैकेंसी होगी उसका तीन गुना हम कॉल करेंगे। But again organisation to organisation things keep on changing. इतनी बात समझ में आ गई? हमने 40 टॉप लोगों को बुला लिया। कितने? 40। बाय रूल तो 30 बुलाना है, बट 40 हमने बुला लिया। तो सर अगर हम थ्री टाइम्स नहीं बुलाते तो ये 10 लोग केस कर सकते हैं कि हमें चीट किया गया है, हमसे एप्लीकेशन का पैसा लिया गया है, तो हमको बेवकूफ बनाया गया है। तो थ्री टाइम्स का रूल गवर्नमेंट का है। 40 लोगों का आपने क्या करवाया बच्चों?
इंटरव्यू करवाया। ऑब्वियसली बात है भाई all forty may not be able to qualify the interview इस 40 में आपके मतलब के जो आए दे वर एक्चुअली 14 ओनली कितने? 14 अब हम डिसाइड करेंगे, थोड़ा सा स्टेप मेरे को गलत लग रहा है। पहले होना चाहिए मेडिकल एग्जामिनेशन जो मेडिकली फिट होंगे, उन्हीं को सेलेक्ट करने का डिसीज़न लिया जाएगा children what it clear medically fit मतलब बुद्धि उद्धि ठीक होनी चाहिए थोड़ी सी वगैरह वगैरह वगैरह। तो ऐसे आपको तेरह लोग मिल गए। एक इंसान ऐसा था जिसका आईसाइट का प्रॉब्लम था और हमें so called diamond crushing unit में इनको जॉब देना है। तो भाई आईसाइट का प्रॉब्लम है तो ये जॉब नहीं कर सकते हमारे यहाँ। तो finally we may have decided to select ten out of this thirteen. तो फाइनली जो दस आए, हमने उन्हें क्या दे दिया? जॉब ऑफ़र और उनके साथ टर्म्स एंड कंडीशन साइन हो गए they got contract of employment picture अभी बाकी है बच्चों, इसके बाद स्टार्ट होता है what is known as induction what induction जहाँ पे हमारा काम बहुत लॉन्ग नहीं है, बस थोड़ा सा एक फॉर्मल इंटरव्यू क्लेरिकल जॉब है तो आपको हमने बोला चार दिन की आपकी एक छोटी सी ट्रेनिंग होगी। तो यहाँ पे आप इसे नाम देंगे what training का। तो सर ट्रेनिंग में और इंडक्शन में फ़र्क क्या होता है? When it is an office it is an institution like school और यूनिवर्सिटी टीचर को बता दिए टाइम टेबल है, ये आपकी क्लास है, फलाना ढिमकाना सिलेबस हो चुका है, आप इसके आगे से पढ़ाइए। बस, हो गया हमारा इंडक्शन बट अगर आईएएस ऑफिसर की नौकरी है या बैंक एम्प्लॉय है, इनकी छह छह महीने की दो दो महीने की चार चार महीने की ट्रेनिंग चलती है, कैसे बैंक में काम करना है that is known as training तो you can say induction is short term and training is long term but training के बाद भी कभी कभी इंडक्शन होता है। तो induction is just like introducing the employee formally to the other employees of the organization. तो many places we have induction not training many places we have training followed by induction. खोपड़े में बात गई, जैसे टीचर्स के लिए ट्रेनिंग तो बीएड में हो गई पूरी, कैसे पढ़ाना है भाई, उन्होंने बीएड में सीखा भी और स्कूल कॉलेजेस में जाके पंद्रह दिन, एक महीने, दो महीने, चार महीने का इंटर्नशिप भी कर लिया, तो this is the training. अब जब वो किसी स्कूल में जाएँगे जॉब के लिए तो उनका इंडक्शन होगा, ट्रेनिंग जैसा कुछ उनको जरूरी नहीं है। बट अगर आप आईएएस ऑफिसर के लिए सेलेक्ट होते हैं, गॉट it clear, मान लीजिए आप आईपीएस के लिए सेलेक्ट हुए तो भाई आपकी छह महीने की ट्रेनिंग है, तो कैसे आपको क्रिमिनल्स को पकड़ना है ये पता होना चाहिए। कुछ कानून आपको सिखाए जाएँगे, आईपीसी एंड ऑल। सर क्यों सिखाए जाएँगे? मान लीजिए आपने क्रिमिनल पकड़ा, गोली मार दी उसको, तो ये गलत है, you have to take them for trial. Sir कितने दिन का ट्रायल क्लास है? अरे कोर्ट कचहरी होता है उनका, ये वाला ट्रायल क्लास नहीं होता है, समझ में आ गया? तो ये नियम कायदे कानून भी आपको पता होना चाहिए। अगर मान लीजिए आप ट्रैफिक इंस्पेक्टर हैं और आपने कानून नहीं पढ़ा, ट्रैफिक लॉ आपने पढ़ा नहीं, और कोई इंसान ट्रैफिक तोड़ता हो पता लग गया, तीन लोग बैठे थे, आपने चालान काट दिया, आपको यही नहीं पता था कि टू व्हीलर में तीन का चालान कटता है, कार में तीन का। सर ये लोग नुकसान कर रहे हैं रिसोर्सेज का, सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं कर रहे हैं, चार की जगह पाँच की तीन को बैठा रहे हैं, इसलिए मैंने चालान काटा।
क्या ऐसा होता है? ऐसा नहीं हो सकता। समझ में आई बात की नहीं? आपका सीनियर बोल रहा है, भाई इन्होंने बेल्ट नहीं लगाई, चलान काटो। अरे पेंट पे देखो बेल्ट लगी है। अरे सीट बेल्ट की बात हो रही है। तो ये सारे कानून आपको पढ़ाए जाते हैं पुलिस ट्रेनिंग वगैरह में। गॉट it clear तो यहाँ पे जो ट्रेनिंग प्रोग्राम शूटिंग वगैरह भी सिखाई जाती है। अब सर आईपीएस को एनकाउंटर तो करेगा नहीं, कुछ भी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए तो होना ही चाहिए। तो ये सारी चीज़ें कहाँ सिखाई जाएँगी? ट्रेनिंग में। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स आपके पास होनी चाहिए तो उसकी भी आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। हो सकता है एक महीने का किसी I am MBA में I am Kolkata में आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहा है। तो certain jobs require only induction certain require training after that तो induction is a formal introduction into the place of job where we are going समझ में आ गया? और उसके बाद कुछ नया आया, कुछ अपग्रेडेशन हुए तो ट्रेनिंग लगातार चलती जाती है, जिसको हम पूरा बोलते हैं ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। समझ में आई बात कि नहीं आई बात? तो please note this down quickly in your copies बच्चों। Let's proceed further to the first point, preliminary screening. Based on the information supplied, जो कैंडिडेट फुलफिल कर रहा है क्राइटेरिया उसको एंट्रेंस टेस्ट के लिए कॉल करेंगे। जो नहीं फुलफिल कर रहा उसको टॉप राइट कॉर्नर में लिखा है क्या करेंगे? क्या करेंगे? लात ठीक से नहीं मार पा रहे सर, भाग नहीं रहा है, बार बार खड़ा हो जा रहा है, उसको हम किक आउट कर देंगे। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट जो भी आपकी है you should follow them. समझ में आ गया? लिख दीजिए फटाक से। चलो, तो जिन लोगों को हमने हटा दिया फॉर्म और जिनका फॉर्म लगा कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीटअप कर पा रहा है, they will be called for what children? Selection test, साथ में क्या होगा? इंटेलिजेंट टेस्ट और इंटेलिजेंस सॉरी, और साथ में क्या होगा? एप्टीट्यूड। अब मैं आपको एक ज्ञान देता हूं, ये कोई तीन अलग अलग एग्जाम नहीं होते, एक ही एग्जाम का क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, उसमें कुछ क्वेश्चंस आईक्यू टेस्ट करेंगे आपका, कुछ आपका एप्टीट्यूड टेस्ट करेंगे और कुछ कि भाई जनरली आप हमारे यहाँ जॉब करने के लायक हैं कि नहीं। तो it's just like that कि किसी बच्चे का मैथ्स में अगर 95 आ जाता है, हो सकता है वो रट के फॉर्मूला अप्लाई करके मार्क्स ले आया हो, बट उसका मैथमेटिकल एप्टीट्यूड ना हो, तो that child is selected to study maths at the university. That child may be called as intelligent, but that child doesn't has an aptitude. उस बच्चे का एप्टीट्यूड नहीं है। ड्राइंग देख के तो बना लेते हैं, बट इमेजिन करके नहीं बना सकते। तो आप एक अच्छे स्केचर हो सकते हैं, बट आप एक अच्छे आर्टिस्ट नहीं हो सकते। तो स्केच बनाने में और आर्टिस्ट बनने में बहुत फर्क होता है। रेसिपी देख के तो आप सब्जी बना लेंगे, ये काम किसका होता है?
कुक का। बट अपने हिसाब से क्या न्यूट्रिशन लेवल हो, किस समय पे क्या सब्ज़ी खाना लोगों को अच्छा लगे, किस तरह के क्लाइमेटिक कंडीशन में क्या फ़ूड ज़्यादा लोग पसंद करेंगे, ये काम शेफ का होता है। समझ में आ गया? तो रेसिपी देख के खाना बनाना could be intelligence, but जब तक आपके अंदर एक स्किल नहीं डेवलप होगी, आप इमेजिन नहीं कर पाएँगे, तो इसका मतलब आपके अंदर एप्टीट्यूड नहीं है। सिंपली टेक्स्ट पढ़ के हिंदी का अंग्रेज़ी, अंग्रेज़ी का उर्दू, संस्कृत मैं ट्रांसलेट करके आपको बता दूँ, that doesn't mean teaching, that is translating basically. खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? खोपड़े में बात गई पक्का। तो कुछ बच्चे बड़ा कंफ्यूज होते हैं, वो सोचते हैं तीन टेस्ट पेपर दिए जाएँगे हमको, एक Selection टेस्ट होगा, एक इंटेलिजेंस टेस्ट होगा और एक एप्टीट्यूड। ऐसा कुछ नहीं होता। तो जैसे आजकल भाई सिस्टम क्या आ गया है, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, मल्टीपल चॉइस आते हैं और आपको नॉर्मल क्वेश्चन चार नंबर छह नंबर में डिस्क्रिप्टिव आते हैं। तो डिस्क्रिप्टिव में चेक होता है कि आपकी रिटेंशन पार कितनी है, what retention, कितना आप वॉमिट कर सकते हैं जो रट के आए थे। साथ ही साथ उससे आपका इमेजिनेशन भी चेक हो जाता है कि आपने भाई हेडिंग लर्न कर ली, अंदर आपने कंटेंट पढ़ा था और एग्ज़ाम टाइम पे ओन वर्ड्स में आप लिख पाए। तो जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस होते हैं ये आपका एक इमेजिनेशन और रिटेंशन चेक कर देते हैं। एमसीक्यू जो होगा वो आपका so called intelligence level check कर देगा, समझ में आ गया। और केस स्टडी आपकी इंटरप्रिटेशन स्किल टेस्ट करेगी कि आप कैसे उसको इंटरप्रेट कर पाए। तो एक ही चौंतीस क्वेश्चन के बिज़नेस स्टडीज के पेपर में सारी बातें हमने आपकी टेस्ट कर ली। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? पक्का। सीए फाउंडेशन का एग्ज़ाम होता है भाई, तो वहाँ पे आपको इंग्लिश भी पूछी जाती है, अकाउंटेंसी भी आता है, मैथ्स भी आता है, इकोनॉमिक्स भी आता है। कि भाई कल को हम किसी सीए को रिक्रूट करें सो कॉल्ड ऐसे ऑफ़िस में जहाँ पे इकोनॉमिस्ट का ज़्यादा काम है, तो वहाँ पे भी सीए को इकोनॉमिक्स समझ में आनी चाहिए, तभी वो रिपोर्ट बना पाएगा। हमको सीए को इंग्लिश के लिए क्यों टेस्ट करना है? Because कल को जब वो ऑन एनुअल रिपोर्ट या ऑडिट रिपोर्ट तैयार करेगा तो उर्दू में तो तैयार करेगा नहीं, किस भाषा में तैयार करेगा? उसको लॉ क्यों आनी चाहिए? क्योंकि भाई अकाउंटेंसी में काफ़ी चीज़ें हैं जो कानूनी सही होती हैं, कानूनी गलत, तो भाई लॉ का भी ज्ञान उसको होना चाहिए। एमबीए के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम में मैथ्स टेस्ट होती है, जनरल अवेयरनेस टेस्ट होती है जीके, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड भी मैथ्स ही होता है बेसिकली, और इंग्लिश टेस्ट होता है। वाई? Because जब आप एमबीए करके किसी कंपनी को मैनेज करेंगे तो आपकी जनरल लैंग्वेज ऑफ़ कम्युनिकेशन क्या होगी बच्चों? इंग्लिश होगी। तो भाई आपको इंग्लिश आती है कि नहीं आती है, that is to be found out. तो एक ही कैट का जो एग्ज़ाम है, कंबाइंड एडमिशन टेस्ट या कॉमन एडमिशन टेस्ट या कंबाइंड एप्टीट्यूड टेस्ट, कुछ भी बोल लीजिए आप उसको, गॉट it clear. वैसे तो नाम उसका कॉमन एडमिशन टेस्ट है। क्यों कॉमन सर? सारे बच्चे देंगे इसलिए? अरे नहीं भाई, सारे आईआईएम्स के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम बनाया गया that is known as कैट। और इंडिया में All India Council for Technical Education ने एक रूल बना दिया, किसी भी एमबीए कॉलेज को अगर एमबीए में बच्चे का एडमिशन लेना है तो एंट्रेंस टेस्ट के बेसिस पे ही होगा। तो कुछ कॉलेजेस की अपनी हैसियत होती है, वो लाखों करोड़ों खर्च करके एंट्रेंस एग्जाम कराते हैं। कुछ की इतनी हैसियत नहीं होती है तो वो क्या करते हैं, कैट के स्कोर को मान लेते हैं और एडमिशन बच्चे का ले लेते हैं। तो अब बच्चे क्या बोलते हैं, सर एमबीए में तो पढ़ाई बिजनेस मैनेजमेंट की होती है, तो एंट्रेंस एग्जाम में बिजनेस मैनेजमेंट की चीजें क्यों नहीं टेस्ट होती हैं? अगर हम वो टेस्ट करेंगे बच्चों तो थोड़ा सा इंटेलिजेंस टेस्ट होगा, एप्टीट्यूड कुछ भी नहीं। हम क्या पूछेंगे अगर बिजनेस मैनेजमेंट की चीजें टेस्ट करें, जितना बीकॉम में पढ़ाया वही एमबीए में पूछ लो। तो how did it reflect your intelligence? ये इंटेलिजेंस तो रिफ्लेक्ट वही नहीं, ये तो रिटेंशन रिफ्लेक्ट हुआ कि जितना तीन साल में आपने छह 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 अठारह सब्जेक्ट में पढ़ा वही आपसे आईएम वाले कैट में पूछ लें। नो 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 नो, उनको सब कुछ चेक करना, इंटेलिजेंस भी और aptitude, other skills as well. तो इसलिए वो एक कॉमन क्राइटेरिया अडॉप्ट करते हैं, भाई इंग्लिश, मैथ्स, जीके, रीजनिंग वगैरह हम ये सब टेस्ट करेंगे, जिससे पता लग जाएगा you are intelligent और not, you have an aptitude to do business activities और नॉट। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई, समझ में आ गया? तो एक ही टेस्ट में सब कुछ कवर हो जाता है। पीपल अंडरस्टूड दिस? पक्का? टेक एन एग्जाम्पल कि कुछ बच्चे इंडिया में बीटेक करना चाहते हैं बच्चों, तो वो आईआईटी का जेई का एग्जाम देते हैं, करेक्ट? आईआईटी का फुल फॉर्म तो पता होगा, Indian Institute of Technology. What is the full form of JEE बच्चों? कभी कभी ये भी सुनने को मेरे को मिला, junior engineer examination. It is not junior engineer examination, it is joint entrance exam. तो जैसे आईआईएम वालों ने अपना कैट का एग्जाम रखा, वो कैट के थ्रू एडमिशन लेते हैं, ओके, 99.5 परसेंटाइल पे सीट भर जाती है सारी की सारी। बाकी कॉलेजेस भी इसको ले लेते हैं, 40% भी कैट में आया, कोई एक्स वाई जेड बाबा छाप कॉलेज आपको एडमिशन दे देगा। वैसे ही आईआईटीज ने अपने एडमिशन के लिए कौन सा एग्जाम रखा? IIT JEE. बच्चे बढ़ते गए, कंपटीशन टफ होता गया। पहले प्री और मेंस होता था, अब प्री का नाम मेंस हो गया और मेंस का नाम एडवांस हो गया। तीन तीन घंटे के पेपर होते हैं दोनों में। इसके पेपर्स थोड़े इजी होते हैं सब्जेक्ट्स के जो क्वेश्चन के लेवल होते हैं इसके टफ। गॉट it clear? और एडवांस तो इतना टफ होता है बच्चों, हिंदुस्तान का कोई टीचर ऐसा नहीं है जो तीन घंटे में पूरा पेपर सही सही कर ले, जानबूझ के लेंथी पेपर बनाया जाता है। गॉट it clear? और अब बात चलिए तो बता देता हूँ, काम आएगी, क्योंकि कल को मान लीजिए आप बिजनेस सेटअप करने जाएं, आपने बिजनेस सेटअप कर लिया एक्सपोर्ट का, आपको टेक्निकल इंजीनियर चाहिए आपकी फैक्ट्री के लिए, तो भाई आईआईटी वाले ही बेस्ट होते हैं, तो आप आईआईटी से रिक्रूट करके लाओगे कि नहीं लाओगे? तो आईआईटी में आपको दो तरह के बच्चे मिलते हैं, एक जो एआईआर वन आने पे सेलेक्ट होते हैं और एक जो एआईआर फिफ्टीन थाउजेंड आने पे सेलेक्ट होते हैं।
दोनों के इंटेलिजेंस में आपको लगता है काफ़ी कमी रहती होगी, ये बहुत तेज होगा, ये बहुत वीक होगा। ठीक है, थोड़ी सी बात आपकी मान लेते हैं। ये जो पंद्रहवीं हज़ार रैंक वाला बच्चा है ना बच्चों, इसके IT JEE advance में 22 प्रतिशत नंबर थे। कितने? परसेंटाइल का स्कोर चलता है। और ये जिसको आप बहुत super genius intelligent rank one बोल रहे हैं ना, ये भी पचासी प्रतिशत तक ही पहुँच पाया है। कभी भी IT JEE का एडवांस का परसेंटाइल सौ परसेंटाइल गया ही नहीं कभी। कभी नहीं गया। 360 नंबर का पेपर है, तीन सौ बावन, तीन सौ पचास, तीन सौ बयालीस, कितनी बार तो 320 वाला टॉप कर जाता है 360 में से। गॉट it clear 22 percentile का मतलब हुआ इस बच्चे के 360 में लगभग 80 और पचासी नंबर रहे होंगे बस। मतलब स्कूल लेवल में तो आप 22 परसेंट पे फेल हो जाते हैं और यहाँ पे आपको बेस्ट इंस्टीट्यूट में पढ़ने का मौका मिलता है। सोच लीजिए पेपर कितना टफ होता होगा। पेपर कितना टफ होता होगा। गॉट it clear और ये 22 परसेंट में कितने बच्चे ऐसे भी होते हैं जो शायद अपने स्कूल के, अपने शहर के, अपने डिस्ट्रिक्ट के टॉपर रहे होंगे। और कितने ऐसे भी होते हैं जिनकी टॉप थाउज़ेंड में कोई रैंक नहीं but they are among these people और अमंग these people children ये मैं आपको एकदम सही एक्सपोजर बता रहा हूँ। I have a analytical data of this just hold on मैं जरा देख लूँ, अगर मिल जाए तो मैं आपको शेयर करता हूँ। चलिए। देखिए बच्चों, ये 2017 से लेके 2022 तक का डेटा मेरे पास है। अब कहाँ से आया, कैसे आया, इन सब चक्रों में आप मत पढ़िएगा। मैं आपको एक रियल फील बताना चाहता हूँ। ए I R one वाला 2022 में 314 नंबर लाया था 360 में से। और जिसकी 15001 रैंक थी, वो भी आईटीजेई में पढ़ने गया मतलब IT में पढ़ने गया। ऑब्वियस सी बात है, उसकी IT फ़र्क रही होगी। बट उसके नंबर कितने आए थे चिल्ड्रन एकदम नीचे देखिएगा। फोर्थ लास्ट कॉलम में एकदम नीचे। फोर्थ लास्ट कॉलम में एकदम नीचे बच्चों। फोर्थ लास्ट कॉलम 78 मार्क्स उसके आए थे 360 में से। आपके स्कूल लेवल में अगर आपके 78 मार्क्स आए 360 में तो परसेंटेज कितना बनेगा? इतना कि घर वाले चप्पल मार के बाहर भगा देंगे। और यहाँ फूल माला से स्वागत होता है। Understand the level of difficulty the level of difficulty these are the genius brains of the world you can say इतना डिफ़िकल्ट पेपर किसी विदेश के भी इंजीनियरिंग का नहीं होता जितना हमारे हिंदुस्तान के IT का होता है। समझ में आई बात? समझ में आई बात? अब लोग कहेंगे, सर, इतना टफ क्यों रखा जाता है पेपर? ताकि सुपर बेस्ट आए हमारे पास। What super best इसी में से कोई जनरल मैनेजर बन जाता है बीएसएनएल का। इसी में से सो कॉल्ड कोई इसरो का डायरेक्टर बन जाता है। गॉट it clear हाँ इसमें वो भी होते हैं जो कॉलेज में आत्महत्या कर लेते हैं जब प्रेशर नहीं झेल पाते तो गॉट it clear चलिए, खैर। तो ये बात समझ में आ गई? ये बात समझ में आ गई सबको?
तो अब ये Selection टेस्ट, एंट्रेंस टेस्ट बच्चे बोलेंगे सर क्यों इतना डिफिकल्ट रखा जाता है? भाई demand is very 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 high and supply is very low. तो सर सीट्स बढ़ा दें, सीट्स बढ़ाएँगे तो कूड़ा करकट चला आएगा, और वो कूड़ा करकट ना खुद पढ़ेगा ना प्रोफेसर को पढ़ाने देगा। लॉजिक समझ में आ गया? एक छोटा सा बिजनेस मॉडल एग्जांपल लेते हैं। पीवीआर सिनेमाज पहले मैं बोला करता था, आजकल ये हो गया है पीवीआर आइनॉक्स। पीवीआर वालों ने खरीद लिया इनको। गॉट इट क्लियर? यहाँ पे सीट का प्राइस एक एवरेज न्यू दिल्ली जैसे शहर में स्टार्ट होता है बच्चों अराउंड साढ़े तीन सौ रुपए से, and it goes up to eight hundred. But सड़क छाप सिनेमा में सौ रुपए की भी सीट होती है। तो सर ये लोग सौ रुपए का टिकट अगर लगाते तो और लोग आएँगे। इनको पता है कि एक महीने से ज्यादा, बीस दिन से ज्यादा कोई मूवी चलेगी नहीं, और एक महीने में भी चार वीकेंड्स आएँगे, फ्राइडे सैटरडे संडे चार बार आएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, बारह दिन कुल मूवी चलनी है बस। और जिस शहर में इनका थिएटर है वहाँ बारह दिन में इनको इतने लोग मिल जाएँगे जो इतने पैसे दे पाए। तो why to make भिखारी sit and watch the movie? समझ में आई बात? समझ में आई बात? ऑब्वियस सी बात है, जिन जगहों पे इनके पास सप्लाई ज्यादा और डिमांड कम है, ये भी सौ रुपए का टिकट बेचेंगे। प्रयागराज इलाहाबाद जैसी सिटी में दो हज़ार छह सात में जब ये आए, पहले ये सौ रुपए का टिकट बेचते थे, सौ रुपए के दो टिकट पे कोल्ड ड्रिंक भी फ्री होती थी। बट आज इनका हर दिन का टिकट का प्राइस बड़ी हाई होता है। क्यों? Demand is more and supply is less. तो वही चीज यहाँ पे भी है। ये जो इंटेलिजेंस टेस्ट, एप्टीट्यूड टेस्ट होगा चिल्ड्रन, इसका डिफिकल्टी लेवल डिपेंड करेगा हमें कितने लोगों की रिक्वायरमेंट है।
मगर काफी डिस्काउंट भी तो दे देते हैं।
नहीं, वो तो अब एक नेग्लिजिबल चीज है, हमेशा डिस्काउंट नहीं देते। तो अगर टाटा ने अपना ईवी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इंडिया में सेटअप किया, अब इनको वो लोग चाहिए जिनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पता है, जिन्होंने एआई पढ़ा हुआ है। कुछ ने स्कूल लेवल पे पढ़ लिया, कुछ ने इंजीनियरिंग में पढ़ लिया, कुछ ने master of computer application, bachelor of computer application का कोर्स कर लिया, कुछ ने सर्टिफिकेट प्रोग्राम कर लिया। भाई पढ़ा तो सबने, बट जो दी बेस्ट मॉडल बना पाएगा इनके लिए वो रिक्रूट इसी को करेंगे। और उनके जो हमारे रिक्रूटमेंट बॉडी के लोग होंगे उनको पता लग जाएगा किसके पास कितनी अकल है। तो selection test will comprise not only कि भाई आपको मैथ्स कितनी अच्छी आती है, नो नो नो, काफी पैरामीटर्स यहाँ पे देखे जाते हैं। Is that understood well? Is that understood well? तो अब किसी के मन में ये द्वेष तो नहीं रहेगा, बना तो आईआईएम एमबीए वालों के लिए है, एमबीए में तो बिजनेस मैनेजमेंट की पढ़ाई होती है, क्यों सर कैट में मैथ्स पूछ के साइंस वालों को आगे कर देते हैं? बिजनेसमैन भी जो जीनियस होगा वही तरक्की करेगा, टाइम पास सिर्फ चुरमुरा बेचेगा। व्हाट? तो आईआईएम कहता है कि भाई जिसको चुरमुरा बेचना है, जिसको लो लेवल बिजनेस करना है, साल भर का आठ से दस करोड़ का, no need to come to our place, वो तो आप नॉर्मल बाबू छाप एमबीए कॉलेज से करके अपनी अकल लगा के भी कर सकते हो। हमारे पास वही आए भाई जिसका टारगेट कम से कम हजार करोड़ का बिजनेस सेटअप करने का हो।
समझ में आई बात कि नहीं आई बात? पक्का? खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? तो आईएम्स कहता है हमें ऐसे ही बच्चे चाहिए, हमें एवरेज ब्रेन्स नहीं चाहिए, हमें सुपर बेस्ट ब्रेन्स चाहिए। तो इसलिए उनको एप्टीट्यूड टेस्ट भी देखना है बच्चे का और इंटेलिजेंस लेवल भी देखना है। इसलिए paper level is very tough. Maths आती है बाय सिलेबस टेंथ क्लास तक की, बट उसका एप्लीकेशन बड़ा भयंकर होता है। एक छोटा सा एग्जांपल दूं आपको इसका मैं। ये बच्चों सो कॉल्ड एक पर्टिकुलर पॉइंट है और लगभग सर्कल के बीच में ही है। अब अगर मैं आपको बोलूं कि रेडियस निकालो, तो आप रेडियस तो निकाल लेंगे। कोसेंट्रिक सर्कल्स का एग्जाम्पल है, इसका रेडियस कम होगा, इसका ज्यादा होगा। और आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये एक सर्कुलर पार्क है और यहाँ पे टाइल्स लगानी है। बहुत आपने मैथ्स में सब सवाल किए होंगे फर्जी टाइप के। गॉट it clear? भाई कैसे टाइल लगेगी सर? पहले बनाते हैं, चल के टाइल लगवाते देख लेंगे, जितना होगा देखा जाएगा। Will it be like that? No. तो आप यहाँ से भाई रेडियस इसका जानते हैं, तो आप इसका सरकमफ्रेंस निकाल लेंगे। फिर इसका रेडियस जानते हैं, इसका सरकमफ्रेंस निकाल लेंगे। दोनों के सरकमफ्रेंस का डिफरेंस निकाल दीजिए, ये आ जाएगा आपका आंसर। समझ में क्या? अब नाइन्थ क्लास में जो बच्चा इसके कॉन्सेप्ट को समझ जाएगा वो बीटेक सिविल इंजीनियर बढ़िया बन पाएगा। अब उसको बीटेक करना है सिविल इंजीनियरिंग से, जो मैंने IT का एग्जांपल इसीलिए लिया था। तो अगर आप बच्चों सिविल इंजीनियरिंग करना चाहते हैं, मतलब घर वर बनवाना चाहते हैं, तो आपकी ड्राइंग स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। सर हम एंट्री पास कर लेंगे, drawings account debit to cash. अगर आप बीटेक कर लें, आपने कंप्यूटर साइंस में कर लिया, केमिकल में कर लिया, मेटलर्जिकल टेक्नोलॉजी सब चल जाएगा। बट अगर आपको सिविल इंजीनियरिंग में जाना है तो you should possess additional skills of what? Drawing. तो आपका जब IT JEE में पेपर होता है और आप बीटेक सिविल के लिए जाना चाहते हैं तो आपको अलग से एक ड्राइंग का एग्जाम देना पड़ता है। वो ड्राइंग का एग्जाम बाकी लोग नहीं देंगे, सिर्फ आप देंगे। क्यों? हम चेक कर रहे हैं कि इस पर्सन की ड्राइंग स्किल्स है या नहीं। पता लगा ड्राइंग करनी नहीं आती तो ये एक अच्छा सिविल इंजीनियर नहीं बन सकता। समझ में आगे बच्चों, what is the meaning of aptitude test? तो आप बोल सकते हैं कि IT JEE का जो मेंस और एडवांस का पेपर है that will test your intelligence, और जो हमारा ड्राइंग का एग्जाम है that will test what? Aptitude, कि आप एप्टीट्यूड रखते हैं कि नहीं। एक और एग्जाम्पल लेते हैं फिर आगे चलेंगे। एनआईएफटी का नाम सुना है बच्चों? What is the full form? National Institute of Fashion Technology. किसी जमाने में तो इनकी हाई फाई थोड़ी बहुत ज्यादा थी, अब ऐसे बहुत आ गए इंडिया में, बट अगेन पुराना तो पुराना ही है। तो एनआईएफटी ने एग्जाम लिया, आपने एग्जाम क्लियर कर लिया, बट इसके बाद आपको एक डिजाइन टेस्ट देना होता है जिसमें आपको कुछ सिचुएशन, कुछ चीजें देंगे और आपको कुछ डिजाइन करना पड़ेगा। That will be testing what children? Aptitude. भाई तोते की तरह जीके वीके रट ली, मैथ्स वैथ्स कर ली, तो आपका रिटन टेस्ट में तो आ गया 97 परसेंटाइल, बट ड्राइंग में आपको एक बिंदी बनानी भी नहीं आती ठीक से, तो आप कल को किस तरह के फैशन डिजाइनर बनेंगे? बकवास एकदम। तो that's why design test is kept for what children?
एप्टीट्यूड के लिए। तो समझ में आ गया? तो एप्टीट्यूड से पता लगेगा कि आपके अंदर कुछ नया सीखने की, कुछ नया करने की चाहत है या नहीं, आप इमेजिनेटिव हैं या नहीं। तो फ्लिपकार्ट का नाम तो सुना ही होगा आपने। तो फ्लिपकार्ट का मॉडल कहाँ से इंडिया में आया? बिन्नी भाई साहब हमारे जो आए थे व्हार्टन स्कूल से पढ़ के, उन दोनों दोस्तों ने या भाइयों ने जो भी उसके पार्टनर थे, अमेज़न का बिजनेस मॉडल पढ़ा था, पहले मैं बता चुका हूँ बात आपको। तो उन्होंने सोचा हिंदुस्तान चलेंगे तो हम भी ऐसा बिजनेस करेंगे, तो उन्होंने फ्लिपकार्ट स्टार्ट कर दिया। What it clear? MBA चाय वाला, बीटेक जूस वाला and all that. What is this? एक ब्रांड नेम है, एक ब्रांड नेम है। किसी जमाने में सिर्फ गेहूं दाल चावल ही पैक होके मिलता था, अब पिज्जा तक पैक होके मिलता है। इवन आइसक्रीम वाली एक कंपनी है नेचुरल्स करके, वो आइसक्रीम भी पैक करके बेचती है बच्चों। तो भाई कहाँ से दिमाग आया? जोमैटो और स्विगी का दिमाग कहाँ से आया? जैसे कैरी करने वाले अमेज़न के, फ्लिपकार्ट के पार्सल वाले लोग होते हैं, तो भाई वो लोग सामान कैरी करते हैं, mobile phone, other things, cosmetics, jewellery and all that. हम इन्हीं से खाना कैरी करवा लेंगे। उबर का नाम सुना है बच्चों आपने? तो उबर कहाँ से आया? कोई उबर दुनिया की सबसे बड़ी टैक्सी कंपनी है, और सच्चाई है इनकी अपनी एक भी टैक्सी नहीं है। Same is the case with OYO. OYO जिसने सेटअप किया था ना बच्चों, जिसने जब सेटअप किया था तब उसकी उम्र शायद बाईस चौबीस साल की, चौबीस साल का सीईओ। कैसे दिमाग आया? उबर से दिमाग आया। भाई लोगों की गाड़ियां किराए पे लगवाओ, एक पोर्टल बना दो। इसने कहा लोगों के होटल किराए पे लगवाओ, एक पोर्टल बना दो। तो इसने ओयो स्टार्ट कर दिया। ऐसे ही बुक माई शो आ गया, ऐसे ही अनअकैडमी आ गया। तो ये सारे बिजनेस मॉडल्स कहाँ से आए? इंटेलिजेंट लोगों के दिमाग से। सेम चीज done with a different way. ऐसे धोबी आ गए, घर घर जाके हम कपड़ा लेंगे, टम्बल ड्राई, टम्बल ड्राई, जूते पॉलिश वाला बचा हुआ है अभी, जूते पॉलिश वाला बचा हुआ है। चलिए खैर, समझ में आई बात। ट्रेड टेस्ट, अरे सर अभी और टेस्ट बचे हैं क्या? बहुत टेस्ट होते हैं बच्चों, बट ये अलग अलग नहीं होंगे, सब एक साथ ही होंगे या कुछ टाइम में होंगे। ट्रेड टेस्ट क्या होता है भाई? आपका इमोशनल लेवल क्या है। अभी मैं आपको एक ज्ञान देता हूं इसमें बच्चों। एनडीए एग्जाम के बारे में, सीडीएस एग्जाम के बारे में सुना होगा। आपको जंप करने को बोला और अगर आपने आधा सेकंड भी दाएं बाएं देखा और सोचा, you are kicked out. Because border पे अगर बोला गोली चलाओ तो चलाओ, किसको लगेगी, एक बार बात कर लेते हैं, ना ना ये सब नहीं चलेगा। फौजी का काम क्या है? कान, दिमाग, शॉर्टेस्ट when connect होती है यहाँ पे। जो हेड ने बोला, सुपीरियर ने, वो फॉलो होना है, अपना दिमाग नहीं लगाना। कुछ लोग बोलते हैं ना फौजी लोगों के पास दिमाग नहीं होता, ये ऑर्डर पे विश्वास करते हैं बस, फायर तो फायर, फायर तो फायर। तो दैट्स अ ट्रेड टेस्ट कि आप इस काम को करने के लायक हैं या नहीं। समझ आई बात? आधा मतलब fraction of second it is said jump you have to jump मतलब जंप का पी अभी वाइब्रेट कर रहा होगा, आपको कूद जाना है। रन तो रन, सोचना नहीं है वाई why not कुछ नहीं, आप एक फौजी हैं, आपको फॉलो करना है। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया? तो ऐसे ही एनडीए सीडीएस में जो बच्चे ट्रेनिंग के लिए जाते हैं, हफ़्ते दस दिन भाग आते हैं वापस, हमसे ना हो पाएगा, क्योंकि सीखा ही नहीं डिसिप्लिन रहना। ऐसी होटल मैनेजमेंट वाले भी होते हैं, बहुत काम कराया जाता है उनसे, भाग आते हैं वो लोग। घर में अपनी तो बर्तन की प्लेट खाना खाने के बाद रखी नहीं, और वहाँ हम क्यों उठाएँ इसको, हम दूसरे से उठवा देंगे। You not for to do hotel management course, आप जाइए कहीं मैनेजर का कोर्स कर लीजिए। Then we have personality test कि आपकी पर्सनालिटी हमारे सो कॉल्ड ऑर्गेनाइजेशन को मैच करती है या नहीं करती है। हमें सेल्स का काम आपसे करवाना है और आपकी दाढ़ी बाबा रामदेव की तरह बढ़ी हुई है। समझ में आ गया? हमें आपको एज अ लॉयर कोर्ट में अपनी कंपनी को प्रेजेंट करवाना है और आपके चेहरे से घूंघट ही नहीं उठता है। सर हमारे यहाँ कल्चर है, राजस्थान में ऐसे ही चलता है। तो बेटा हम एज अ लीगल कंसल्टेंट आपको इन्वॉल्व नहीं कर पाएँगे। What it clear? This is called as what children? Personality test. आपको बाउंसर का जॉब मिलना है और है यहाँ पे एकदम स्लिम ट्रिम ज़ीरो साइज़ के, थोड़ा हैवी ड्यूटी बनना पड़ेगा, तब जाके आपको बाउंसर का जॉब मिलेगा। समझ में आ गया what is a personality test, what is a trait test? पक्का? Next, what is interest test? Sir PRT upon hundred. अरे इंटरेस्ट का कैलकुलेशन टेस्ट नहीं करेंगे। आप जो हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन में आ रहे हैं तो आपका हमारे प्रोडक्ट में, हमारे सर्विस में कोई इंटरेस्ट होगा ना, तभी आप उसको बेच पाओगे। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? तो जब आपका इंटरेस्ट नहीं होगा तो आप इस प्रोडक्ट को बेच ही नहीं पाएँगे। अगर आप खुद एक बहुत खब्बू टाइप के आदमी हैं, फूडी टाइप हैं, तो आप फ़ूड इंडस्ट्री में काम कर लेंगे। नहीं समझ में आया? समझ में आया? Me being a commerce teacher, got it clear? तो, तो मैं हर बच्चे से कहूँगा भाई गो फॉर सीए, भाई ये सबसे अच्छा है। नहीं सर इतना टफ नहीं हो पाएगा, तो फिर कुछ भी कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है? फिर कुछ भी कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है? सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं सर? अरे आपने पूछा सर what is best, तो I should tell you worst. Sir शिकार करने जाना है, चलेंगे? हाँ चलेंगे, शेर का शिकार करने। नहीं मतलब कुत्ता मार के ले आएँगे। अगली बार again will go for the hunt. समझ में आया कि नहीं आया? तो जब आप कहें सर कुछ वर्स्ट बता दीजिए, जाओ कूली बन जाओ रेलवे स्टेशन पे, पैसा उसमें भी नहीं मिलेगा, तो वर्स्ट उससे खराब कोई हो ही नहीं सकता। अंडरस्टूड और नॉट? तो this is called as what children? Interest test. तो कुछ ऐसे स्किल्स होती हैं, कुछ ऐसे चीजें होती हैं जिससे पता लग जाता है कि आपका इंटरेस्ट है या नहीं है। समझ में आ गया बच्चों टाइप ऑफ़ टेस्ट की कहानी? पक्का? चलिए इसके बाद जो लोग इसमें क्लैरिफाई कर लेंगे वगैरह वगैरह टेस्ट वेस्ट में, उनको किस लिए बुलाएँगे?
इंटरव्यू में। ये तो थ्री इडियट्स मूवी लास्ट में देखा होगा। राजू रस्तोगी पहुँच जाता है ढेर सारी अंगूठियाँ पहन के, फिर वो उतार देता है। मतलब पहुँच रहा था रास्ते में, वो कट सीन था, मूवी में था नहीं, शूटिंग में बुलाया गया तो वहाँ बता रहा हूँ। गॉट it clear? तो इंटरव्यू एक तरह का फॉर्मल सो कॉल्ड, यहाँ पे लिखा हुआ है कन्वर्सेशन, सुटेबिलिटी, सब बकवास है, मोल भाव होता है, नेगोशिएशन, कितने पैसे पे हम नौकरी करेंगे। ओके बच्चों, चलिए इसके बाद की कहानी अगले लेक्चर में।